हेलो बच्चा पार्टी, कैसे हैं आप सब लोग? मैं निहारिका आप सब लोगों का स्वागत करती हूँ हमारे आज के द मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के लेक्चर में। और आज हम लोग क्या करने वाले हैं? आज हम लोग करने वाले हैं हमारी फर्स्ट फ्लाइट बुक के पहले chapter a letter to God को। तो हम लोग इस लेक्चर में करेंगे क्या, इसमें होगा क्या, पहले थोड़ा सा ये समझते हैं और फिर चलते हैं कि हम लोगों ने कैसे अपने क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, ठीक है। तो सबसे पहला टॉपिक है हम लोगों का letter to God. हम लोग क्या करेंगे, हम लोग देखेंगे इस चैप्टर में से द मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ऐसे क्या-क्या क्वेश्चंस होंगे जो हमारे पेपर में पूछे जा सकते हैं और हम उन क्वेश्चंस को कैसे लिख सकते हैं, क्या उन क्वेश्चंस को क्रैक करने की ट्रिक है और कुछ क्वेश्चन के एग्जाम्पल्स जिनको हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो इससे पहले कि हम लोग हमारे क्वेश्चंस को डिस्कस करना स्टार्ट करें, थोड़ा सा एक चैप्टर का बेसिक इंट्रोडक्शन कर लेते हैं, थोड़ा सा रिकैप कर लेते हैं इस चैप्टर का, ताकि जब हम हमारे क्वेश्चंस को सॉल्व करने लगे तो हमें पता हो कि हमें कैसे अपने आंसर्स को लिखना है, ठीक है। तो इसी के साथ शुरू करते हैं हमारे आज के इस टॉपिक को, a letter to God. तो हम लोगों की स्टोरी किसके बारे में है? हमारी स्टोरी है लेंको के बारे में, जो एक फार्मर था। अब ये इतना ईगर था कि इसकी you know फसल जल्दी उगे, इसके कॉर्न्स जल्दी उगे और उनसे ये पैसा कमाए और अपना साल ठीक से निकाल दे। तो पूरे दिन वो वेट करता रहा कि बारिश होगी, बारिश होगी, बारिश होगी, लेकिन बारिश तो हुई नहीं। शाम को उसने देखा कि नॉर्थ ईस्टर्न साइड से ना कुछ क्लाउड्स आ रहे थे, लेकिन वो क्लाउड्स जब तक उसकी फील्ड तक पहुंचे, उसके जो आइडिया थे ना regarding crops and regarding the kind of crops जो वहां पे उगने वाली हैं और जो पैसा उसको आने वाला है, वो कंप्लीटली चेंज हो गया। अब बच्चा पार्टी, वो क्यों चेंज हुआ था? वो इसीलिए चेंज हुआ कि जब वहां से बादल आए तो उसे उम्मीद थी कि उनके साथ बारिश होगी। बारिश हुई, लेकिन थोड़ी ही देर में वो जो बारिश थी ना वो ओलों में बदल गई, हेल स्टॉर्म में बदल गई। हेल यानी ओले, वो ओलों में बदल गई। और कुछ एक सवा एक घंटा जब उसी जगह पे वो ओले गिरते रहे, गिरते रहे, गिरते रहे, सवा एक घंटे के टाइम के अंदर वन आवर और सो जितना टाइम उसको लगा, उसकी पूरी की पूरी फील्ड डिस्ट्रॉय हो गई। And it was as if उसकी जो पूरी फील्ड है ना, it was covered with white snow, जो ऐसा लग रहा था मानो कि सॉल्ट की पूरी कवरिंग हो गई है। उसमें उसने एक लाइन भी बोली थी कि इतना तो plague, you know plague of locust भी नुकसान नहीं करता जितना यहाँ पर नुकसान हो गया है। अब ये प्लेग ऑफ लोकस्ट क्या चीज़ होती है, आप लोगों ने लास्ट दो साल पहले देखा होगा कि जब वो लॉकडाउन था तो एक टिड्डी दल नाम का ना एक ग्रुप था ऑफ इंसेक्ट जो दिल्ली में जिसने अटैक किया था, और जो लोगों ने वो you know चमचे बजा बजा के उनको भगाया था अपने घरों से। तो वो टिड्डी दल क्या करता है, वो ना प्लांट्स को खा जाता है, उसे इंग्लिश में लोकस्ट कहते हैं। तो इसे लोकस्ट ने भी इतना नुकसान नहीं किया होगा जितना नुकसान इसको इनकी बर्फ ने कर दिया है, वो जो हेल गिरी है उसने कर दिया है। अब उसके पास पैसा नहीं खाने को, you know बिल्कुल कोई फूड नहीं, कोई ग्रेन नहीं, जिंदगी चलाने का पैसा नहीं, फसल खराब हो चुकी है। तो फिर उसकी वाइफ ने उसको एक आइडिया दिया कि जब किसी का कोई मदद नहीं करती करता है ना, तो भगवान सबकी मदद करता है। तो हम एक काम क्यों ना करें, हाँ भगवान से मदद लीजिए ना, भगवान तो आपकी ज़रूर मदद करेंगे। तो जो हमारा ऑथर है, सॉरी जो वो है नरेटर है इस पूरी स्टोरी का, लेंको जो मेन कैरेक्टर है, प्रोटैगनिस्ट जिसको हम कहते हैं, उसने भगवान को एक लेटर लिखा और उस लेटर के अंदर उसने लिखा कि मेरे पास पैसे नहीं है, आप कृपया मेरे मेरे को सौ पीजोस दीजिए, बिकॉज उन सौ पीजोस से मैं अपनी फसल को रीग्रो भी करूंगा, प्लस अगले एक साल के लिए मेरे पास पैसा नहीं है, फसल नहीं है, तो उससे मैं अपना सस्टेनेंस भी चलाऊंगा। तो इस तरीके से उसने उनसे पैसा लेकर अपना सस्टेनेंस चलाने के लिए उनको एक लेटर लिखा। अब वो जाते हैं और लेटर को जाकर पोस्ट ऑफिस में जमा कराते हैं कि भगवान तक पहुंच जाएगा, भगवान पैसे भेज देंगे। लेकिन जब वो लेटर पोस्ट ऑफिस पहुंचता है तो post office employees and post master उन पर हंसने लगते हैं कि अजीब बंदा है, भगवान को लेटर लिख रहा है, भगवान को कौन लेटर लिखता है भला, इसमें क्या सच होगा। थोड़ी देर बाद पोस्ट मास्टर को रियलाइज होता है कि नहीं, अगर किसी इंसान का भगवान पे इतना विश्वास है तो उसके विश्वास का सही, you know, उसको एक सही रास्ता दिखाना चाहिए, ना कि उस पर हंसना चाहिए। तो जो पोस्ट मास्टर था उसने डिसाइड किया कि वो उसके लिए पैसे इकट्ठे करेगा। अब वो पैसे उसने कैसे इकट्ठा करे? वो पैसे उसने इकट्ठा करे थे अपनी सैलरी में से देकर, प्लस उसके ऑफिस के, उसके पोस्ट ऑफिस के कुछ एम्प्लॉयज थे, उनको बोलकर कि आप भी हमारे यहाँ पर पैसा दीजिए। तो जब उन सब लोगों ने वो पैसा इकट्ठा किया और उसको दिया तो वो कुछ सेवेंटी पीसोस इकट्ठे करके दे पाए थे। अब जब लेंको भैया आते हैं और जब वो देखते हैं कि उसको सत्तर पीसोस मिले हैं, उसको इस पर अचंभा नहीं हुआ कि भगवान ने पैसे भेजे हैं। उसने ठीक है, मैंने बोला था भगवान तो मुझे पैसा देंगे ही ना, और उसको पैसा आ गया। लेकिन जब उसने ये देखा कि उसमें सेवेंटी पीसोस थे, उसने मांगे हंड्रेड थे, तब उसको गुस्सा आता है और वो एक और लेटर भगवान को लिखता है जिसमें वो नादान आदमी ये लिख के भेजता है कि भगवान अगली बार जब आप पैसे भेजो तो मेरे घर पे भेजना, ऐसे आसमान से बरसा देना पैसों को, बैंक यहाँ सॉरी पोस्ट ऑफिस में आकर पैसा मत देना, क्योंकि पोस्ट ऑफिस के जो एम्प्लॉयज़ हैं वो बंच ऑफ क्रूक्स हैं, वो ऐसे चोर या चोर किस्म के इंसान हैं कि उनको जब पता लगा कि मेरे पास सौ पीसोज आ रहे हैं तो उन्होंने मेरे पैसों में से सत्तर थर्टी निकाल लिए और मुझे सिर्फ सत्तर वापस कर दिए। और जब बाद में ये लेटर पोस्ट पोस्ट मास्टर पढ़ता है तो उसको बहुत बुरा लगता है कि किसी की मदद करने का भी उसको क्या वो मिला, वो इट इज़ हो गया ना, अच्छा सिला दिया तो उन्हें मेरी मेहनत का या मेरे मेरी मदद का, तो उन्हें काफ़ी बुरा लगता है कि you know उनके साथ कुछ इस तरीके से हुआ। अब लेंको का इतना ज़्यादा भगवान में विश्वास था कि हम हमारे हिंदी में you know एक चीज़ कहते हैं कि अति किसी भी चीज़ की नुकसान देती है, किसी भी चीज़ का एक्सेस आपको नुकसान देता है। तो भगवान में इतना विश्वास रखना कि भगवान आपको आकर पैसे देंगे, इस चीज़ का नुकसान लेंको को अभी तो भले ही नहीं होगा, लेकिन लाइफ के लॉन्ग रन में ज़रूर हो सकता है। तो ये था हमारे चैप्टर की शॉर्ट समरी। आई होप यहाँ तक सबको जल्दी से you know एक क्विक रिकैप मिल गया होगा चैप्टर का। अब चलते हैं आगे हमारे क्वेश्चंस के ऊपर और उन सवालों को सॉल्व करते हैं जो इस चैप्टर में से हमारे लिए उठाए गए हैं। ठीक है, आइए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं हमारे आज का पहला क्वेश्चन। क्वेश्चन है, who was Lencho and where did he live? Lencho कौन था और वो कहाँ रहता था?
लेंको कौन था और वो कहाँ रहता था? देखिए, अब एक ट्रिक जो मैं आप लोगों को आंसर्स को डिकोड करने की और आंसर्स को लिखने की देना चाहती हूँ, जिससे आप लोगों के answers will be so beautiful, so nice कि आप लोगों के आंसर्स में तो कहीं पे भी नंबर नहीं कटने वाले हैं। आप लोगों को ना एक ट्रिक याद रखनी है, आप लोगों को एक ट्रिक याद रखनी है, आईसीसी। क्या ट्रिक याद रखनी है? आईसीसी। अब ये आईसीसी क्या बला है मैम, जरा ये भी बता दो। तो आ जाओ बच्चा पार्टी, पहले समझ लो ये आईसीसी क्या है। ये आईसीसी स्टैंड करता है इंट्रो के लिए, इंट्रोडक्शन, कंटेंट, कि आप अपने आंसर में क्या-क्या कंटेंट डालने वाले हो, और फिर आती है आपकी कंक्लूजन। आप जब भी आंसर बनाओगे और अगर आप इस पैटर्न से अपने आंसर्स को फॉर्म करोगे तो बच्चा पार्टी याद रखना आप लोगों के नंबर नहीं कटेंगे। अब क्योंकि हमारे साथ पता क्या होता है, हम लोगों को आंसर दिया who was Lencho, तो हम वहीं से कहानी शुरू कर देते हैं भैया लेंको ये था। हम लोगों को एक चीज दिमाग में रखकर चलनी है, हम ये मानकर चलेंगे कि हमारी टीचर को कुछ नहीं आता है, कुछ नहीं आता है इन द सेंस उन्हें इस चैप्टर के बारे में कुछ भी नहीं पता है। हम जो आंसर उन्हें दे रहे हैं उससे उनको पता लगेगा कि इस चैप्टर में क्या दिया गया है। जब आप इस चीज को अपने बैक ऑफ द माइंड में रख के आंसर को लिखेंगे ना, तो वो आंसर में कभी भी गलतियां आप लोग नहीं करेंगे। और ये आईसीसी को याद रखेंगे तो आपके आंसर एक प्रॉपर स्ट्रक्चर में आ जाएगा, टीचर नंबर नहीं काटेगी। तो पहले समझ लो कि आईसीसी में करना क्या है। मान लीजिए आपको क्वेश्चन दिया गया who was Lencho and where did he live, Lencho कौन था और वो कहाँ रहता था। तो इस सवाल में हमें दो चीजों का जवाब देना है कि लेंको कौन था और सेकंड कि लेंको कहाँ रहता था। तो हम इसे कैसे लिखेंगे, हम इस आंसर को कैसे बताएंगे? हम इस आंसर में ना एक छोटी सी एक इंट्रोडक्शन लाइन देंगे जिसमें हम लेंको के बारे में बता सकते हैं, ओवर, ओवरव्यू बता सकते हैं स्टोरी का किस चीज़ के बारे में है। तो इंट्रोडक्शन जो होगी वो हमारी वन लाइनर होगी, ठीक है, वन लाइन या मैक्सिमम से मैक्सिमम टू लाइंस, एक लाइन या दो लाइंस जितनी इंट्रोडक्शन हमारे आंसर के लिए सफिशिएंट है कि हमने एक छोटा सा जिस्ट दे दिया। फिर आपका आता है कंटेंट। कंटेंट में दो मिनिमम पॉइंट्स आने ही चाहिए, मतलब जो भी आंसर आप लिख रहे हैं उसमें कोई भी दो पॉइंट्स को जरूर इंक्लूड कीजिए, बिकॉज आपका आंसर ना तीन मार्क का बनेगा या दो मार्क का बनेगा या पांच मार्क का बनेगा। तो अगर आप इस पैटर्न को फॉलो करते हैं, अगर इस पैटर्न को फॉलो करेंगे ना तो आपके नंबर नहीं कटेंगे। तीन मार्क्स, दो मार्क्स, पांच मार्क्स। अगर इन दो मार्क का है तो भी सेम पैटर्न, तीन मार्क का है तीन पॉइंट डालिए, फाइव मार्क्स का है फाइव पॉइंट डालिए मेन कंटेंट में। और कंक्लूजन भी हमारी वन लाइन की ही होती है जिसके अंदर हम लोग मे बी उसका आफ्टर मैथ बता सकते हैं। आफ्टर मैथ का मतलब हो गया कि उसके बाद उस स्टोरी में आगे क्या हुआ। तो इससे क्या होता है, आपका आंसर एक फुल फ्लेजेड आंसर बन जाता है जिसमें आपने एक इंट्रोडक्शन दी, फिर आपने कंटेंट दिया और फिर आपने उसका कंक्लूजन दिया। तो यहाँ पे टीचर को आपके कंटेंट में, आंसर के स्ट्रक्चर में नंबर काटने को कोई भी चांस नहीं रहता है।
बचा क्या? बचा आपके ग्रामेटिकल एरर्स। तो वो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो हम साइड बाय साइड अब हमारे साथ जुड़े रहेंगे तो आपके ग्रामेटिकल एरर्स भी you know कम हो जाएंगे, आप लोगों को समझ आ जाएगा कि आंसर्स को किस तरीके से बनाना है। Plus always try to make your answers yourself, हमेशा अपने आंसर्स खुद बनाने की कोशिश करो, because जब आप अपने आंसर्स खुद बनाएंगे ना तब आपको अपने पे कॉन्फिडेंस आएगा। ज़रूरी नहीं है स्कूल में डायरेक्ट क्वेश्चन देंगे who was Lencho and you know where did he live, ज़रूरी नहीं है कि ये डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, हो सकता है वो क्वेश्चन घुमाकर दे दें। तो बच्चा पार्टी आप लोगों को घुमाकर आंसर देना भी तो आना चाहिए ना, तो इसीलिए start practising your answers. And ये पैटर्न को याद रखना, in I C C it is introduction, content and your conclusion. ठीक है, आ जाते हैं, देखते हैं हमारा पहला सवाल। पहला सवाल कहता है who was Lencho and where did he live. तो हम पहली लाइन में क्या बताएंगे, लेंको कौन था? Lencho was a farmer who had a field of corn. Lencho कौन था? जिसके पास एक कॉर्न की फील्ड थी and he was eagerly waiting for the harvest. और वो क्या कर रहा था, यहाँ पे हमने बताया लेंको एक फार्मर था। मैं चाहती तो यहाँ तक भी खत्म कर सकती थी, Lencho was a farmer who had a field of corn, लेकिन मैंने क्या किया, मैंने उसके अंदर एक एडिशनल पॉइंट डाल दिया, and he was eagerly waiting for the harvest. वो तो हार्वेस्ट का वेट कर रहा था कि कब उसकी फसल ढंग से हो जाएगी, उसका हार्वेस्ट हो जाएगा तो वो उसको कट करके आगे अपने मार्केट में बेच देगा और पैसा कमा लेगा। तो यहाँ पर मैंने एक एडिशनल पॉइंट डाला and he was waiting for his harvest. तो यहाँ पे मेरा इंट्रोडक्शन का पार्ट हो गया। अब आता है हमारे पास लेंको के बारे में और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन तो है नहीं, हमें पता है वो एक फार्मर था और वो यहाँ पे अपनी उसके पास एक फील्ड ऑफ कॉर्न था एंड वो हार्वेस्ट का वेट कर रहा था। वेयर डिड ही लिव, वो कहाँ रहता था? His house was the only one in the valley. उसका जो घर था वो वैली में सिर्फ एक था and it sat at the crest of a low hill, और वो एक लो हिल के टॉप पर था। From where one could see the field of ripe corn dotted with flowers that promised a good harvest and rivers. तो यहाँ पर हमारे आंसर में हमने क्या देखा, हमने पहले देखा कि लेंको कौन था, वो कहाँ रहता था। सेकंड में हमने देखा कि वो ईगरली वेट कर रहा था। यहाँ पे देखो इसका कंटेंट का मेन पार्ट आ गया। His house was the only one in the valley that sat on the crest of a low hill. उसका जो घर था वो एक वैली के टॉप पे, एक लो वैली के टॉप पे हुआ करता था, जहां से हम लोग फील्ड को देख सकते थे, राइप कॉर्न की फील्ड को। वो डॉटेड क्यों है? Because जब आप कोई चीज़ बहुत हाइट से देखते हो तो चीज़ें आपको बहुत छोटी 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 माइन्यूट दिखती हैं, बहुत ना के बराबर ऐसे बिंदु दिखते हैं। तो वैसे ही इस field was dotted with corns and flowers और that promised a good harvest. मैं फ्लावर्स तक चाहती तो खत्म कर सकती थी, लेकिन मैंने आगे क्या एडिशनल इन्फॉर्मेशन दी, मैंने इन्फॉर्मेशन दी कि जो प्रॉमिस करता है कि एक गुड हार्वेस्ट होगा, और उसके अलावा वहां पर रिवर्स भी थी। तो इस तरीके से हम लोग हमारे आंसर्स को बना सकते हैं that will follow the principle of ICC, that is introduction, content और कंक्लूजन। ठीक है, I hope आप सब लोगों को ये पहला सवाल एकदम क्लियर होगा और इसका आंसर हम लोग कैसे लिखेंगे वो भी क्लियर होगा। And this is one such question जो ये मतलब ये मान लीजिए कि पहले चैप्टर का पहला ही सवाल है कि लेंको कौन था और वो कहाँ पर रहता था।
ठीक है बच्चा पार्टी, आई होप यहाँ तक आप सब लोगों को क्लियर होगा और किसी को कोई भी डाउट नहीं आया होगा। आगे बढ़ते हैं, हमारे सेकंड क्वेश्चन को देखते हैं। What was Lencho eagerly waiting for and why? Lencho eagerly यानी बहुत ज्यादा इच्छा के साथ किस चीज का वेट कर रहा था और क्यों? What was that particular thing जिसके लिए वो वेट कर रहा था? अब हम वापस अपना इंट्रोडक्शन देंगे। Lencho was eagerly was a farmer. वो कौन था? वो एक फार्मर था जो ईगरली वेट कर रहा था for a downpour to take place. Downpour यानी बारिश। Who was waiting for rainfall to take place. वो रेनफॉल का क्यों वेट कर रहा था? वो रेनफॉल का वेट इसीलिए कर रहा था बिकॉज जब बारिश आएगी तो ही उसकी जो फील्ड है उसको पानी मिलेगा, पानी मिलेगा तो वो राइप हो जाएगी एंड राइप हो जाएगी तो वो उसको प्रॉपरली हार्वेस्ट कर पाएगा। तो he was waiting for what? He was waiting for a downpour. He was waiting for the rain. अब वो क्यों कर रहा था? वो बारिश का इंतजार। अब देखो मैंने ऊपर डाउनपोर वर्ड का यूज किया, यहाँ पर अब मैंने रेन वर्ड का यूज किया। हम लोग हमारे आंसर्स में एक ही वर्ड के सिनोनिम्स को यूज कर सकते हैं, सिनोनिम्स को यूज कर सकते हैं उसको एक प्रॉपर मीनिंग देने के लिए, ताकि टीचर को भी लगे कि हाँ इस बच्चे ने अपने आंसर में कुछ अच्छी वोकैबुलरी का यूज किया है। तो अगर आपको एक वर्ड के और वर्ड्स पता है, उसके सिनोनिम्स पता है, तो please mention it in your answers, you will get good marks for that. He was waiting for the rain because his crops only needed a few drops of rain to harvest completely. Because उसकी फसल को कुछ थोड़ी ही ड्रॉप्स ऑफ रेन की ज़रूरत थी, जैसे ही उसको वो थोड़ी ड्रॉप्स ऑफ रेन मिलेंगी उसकी जो फसल है वो कंप्लीटली उग जाएगी। Once his crops would be ready, एक बार जब उसकी क्रॉप्स रेडी हो जाएंगी, he would be able to sell them and earn money. Because at the end of the day इंसान काम क्यों करता है? इंसान काम करता है पैसा कमाने के लिए। तो वो उस फील्ड के राइप होने का वेट भी सिर्फ इसीलिए ही कर रहा था कि जब उसकी फसल पूरे तरीके से उग जाएगी उसके बाद वो उस फसल को मार्केट में बेचेगा और उससे अपना पैसा कमा लेगा। Because at the end of the day money is the most important thing, और यहाँ पर भी उसको यही अर्न करना था। ठीक है, तो once his crops would be ready, he would be able to sell them and earn money. ठीक है, आई होप यहाँ तक आप सब बच्चों को ये दो क्वेश्चंस में कोई भी दिक्कत नहीं आई होगी और समझ आ गया होगा कि हम लोग आईसीसी का पैटर्न किस तरीके से अपने आंसर्स में फॉलो कर सकते हैं। Use vocabulary, this is one such suggestion. आप लोग वोकैबुलरी यूज कर सकते हैं, but just keep one thing in mind कि आप लोग जो वर्ड यूज़ करें ना वो इतने भी ज़्यादा वो यू नो जार्गन्स ना हो, जार्गन एज इन बहुत मुश्किल शब्द, ऐसे भी जार्गन्स ना हो जो टीचर को लगे कि आप लोगों ने आंसर का लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया है। बिकॉज जब ये आंसर्स बोर्ड में चेक किए जाएंगे ना तो बोर्ड के अंदर हम लोगों को इस चीज़ का बहुत खास ध्यान रखना है कि वो आंसर्स बहुत ज़्यादा बेसिक भी ना हो और वो आंसर्स बहुत ज़्यादा हाई लेवल भी ना हो, अदरवाइज देयर आर चांसेस कि नंबर डिडक्ट हो सकते हैं। आप अच्छे वर्ड्स यूज़ कीजिए बट इतने भी ज़्यादा वर्ड्स मत यूज़ कर देना कि if you know You get a teacher who isn't as, uh, you know familiar with all the kind of words, वो आपके नंबर काट ले, ठीक है, because of various reasons number cut सकते हैं। तो यूज़ वोकैबुलरी, लेकिन ऐसी वोकैबुलरी यूज़ करना कि जिनसे आपके आंसर्स में आपको नंबर मिले। बहुत ज़्यादा मुश्किल भी नहीं और बहुत ज़्यादा आसान भी नहीं। बहुत ज़्यादा मुश्किल लर्न करने लगोगे ना तो कन्फ्यूजन हो जाएगी पेपर में। इसीलिए जो आता है वो बहुत अच्छी बात है, लेकिन कुछ कुछ चीज़ों में अपने आप को एनहांस करते जाओ, हर दिन कुछ कुछ वोकैबुलरी के वर्ड्स करते जाओ जिनको हम आंसर्स में यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। फिर आते हैं हम लोग हमारे क्वेश्चन नंबर थ्री पे। How did the rain change into something that Lencho didn't expect? Rain किस तरीके से एक ऐसी चीज में बदल गई जो लेंको ने दूर दूर तक अपने बुरे से बुरे सपने में, अपने वर्स्ट नाइटमेयर में भी नहीं सोचा होगा कि ऐसा तो मेरे साथ हो सकता था, ये शिट ये कैसे हो गया, अब मैं क्या करूंगा। वो क्या क्या हुआ कि रेन इस तरीके से चेंज हो गई कि जिसको लेंको ने एक्सपेक्ट भी नहीं किया था कि ये मेरे साथ हुआ। Lencho anticipated a shower in his cornfield. What do you mean by anticipated, बच्चा पार्टी? जैसे मैं यहाँ पर expected word का यूज भी कर सकती थी, मैंने expected ना लिखकर मैंने क्या ले लिया, मैंने anticipated ले लिया। मीनिंग तो इसका expected ही है। उसे expected था कि उसकी फील्ड में बारिश होगी, लेकिन मैंने expected के लिए एक अच्छा सा वर्ड उठा लिया anticipated, ठीक है, जिससे टीचर को भी लगे कि अच्छा हाँ इस बच्चे को वोकैबुलरी आती है, इस बच्चे को पता है कि ठीक है मैं कहाँ कहाँ पे क्या क्या शब्दों का इस्तेमाल कर सकता हूँ या कर सकती हूँ आंसर्स को लिखने में। Lencho anticipated a shower in his cornfield. When he saw a cloud approaching from the northeastern direction, he got ecstatic. अब यहाँ पर आता है हमारा दूसरा शब्द जो है एक्सटैटिक। अब ये एक्सटैटिक का क्या अर्थ होता है मैडम? एक्सटैटिक का मतलब होता है हैप्पी। जब इंसान बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है ना किसी चीज़ को देख के, so the person becomes ecstatic. जब उसने कहा ना कि अरे वाह बादल आ रहे हैं, बारिश होगी, बारिश होगी मतलब पैसा आएगा, you know फसल पूरी हो जाएगी तो पैसा आएगा, पैसा आएगा तो मैं ऐश करूंगा, पैसा ही पैसा होगा। वो कौन सी रील चल रही है आजकल, पैसा ही पैसा वाली, तो इसको भी ये था कि पैसा ही पैसा होगा इसके पास। But then he was very happy कि चलो मेरे पास पैसा आने वाला है, लेकिन अब बहुत ही जल्दी इसकी खुशी के बारह बजने वाले हैं और इसकी ज़िंदगी में दुख ही दुख आने वाला है। वो दुख ही दुख कैसे आता है ये समझ लो। However, soon is ex-, अब यहाँ पे मैंने बट की जगह एक और वर्ड का इस्तेमाल किया। यहाँ पर मैं चाहती तो मैं बट भी डाल सकती थी, लेकिन मैंने यूज़ किया हाउएवर, क्योंकि अब हम लोग आ गए हैं, you know बड़ी क्लासेस में आ गए हैं, तो हमारे आंसर्स जो है वो अच्छे होने चाहिए, टीचर को भी लगना चाहिए कि हाँ भैया बच्चा पढ़ के आया, अच्छे आंसर्स लिख रहा है। Soon his excitement changed into sorrow. बड़ी जल्दी ही उसकी जो खुशी थी वो किस में बदल गई, वो सैडनेस में बदल गई। When the rain drops changed into hailstones, जब वो रेन ड्रॉप्स, जब वो बारिश की बूंदें ओलों में बदल गई, उसका मूड बिल्कुल खराब हो गया कि you know अब मैं क्या करूंगा। These hailstones destroyed his crops. ये जो hailstones थे उन्होंने उसके क्रॉप को खराब कर दिया and shattered his hopes, और उसकी जो उम्मीदें थी उन्हें खत्म कर दिया। इन्हें हम ब्रोक लिख सकते हैं या फिनिश्ड लिख सकते हैं।
एंडेड लिख सकते हैं। हमने इसी आंसर में काफ़ी अच्छे अच्छे वर्ड्स का इस्तेमाल किया, शैटर्ड, हाउएवर, एक्सटैटिक, एंटिसिपेटेड। तो हम लोग इन वर्ड्स का यूज़ कर सकते हैं हमारे आंसर में, हमारे आंसर की क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए। तो वोकैबुलरी प्लस आईसीसी आप लोग ये याद रखेंगे तो यही आप लोगों के मार्क्स का फंडा है, इनसे आपको नंबर मिलेंगे। प्लस आप लोग ग्रामर पे साइड बाय साइड वर्क करेंगे, सेंटेंस स्ट्रक्चर सही रखेंगे तो बच्चा पार्टी कहीं पे भी नंबर आप लोगों के नहीं करने, नहीं कटने वाले। एंड then हमारे पास वही you know point होगा, कर हर मैदान फतेह, और फिर हम वो फतेह करके दिखाएंगे कि लो अब हमारे आंसर्स गलत नहीं हो रहे हैं। ठीक है, I hope यहाँ तक सब लोगों को क्लियर होगा और किसी को एक था चुन्नू मुन्नू सा भी डाउट नहीं होगा। अगर है तो प्लीज़ कीप मेंशनिंग it, ताकि हमें भी पता लगता रहे कि आप लोगों को कहाँ तक समझ में आ रहा है। ठीक है, इसी के साथ बढ़ते हैं और देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर फोर कहता है, why did Lencho compare small rain drops to five cents and big rain drops to ten cents? जो हमारा लेंको था वो इतना खुश हो गया भैया कि उन्होंने पांच जो ना छोटे छोटे रेन ड्रॉप्स उन्हें बोला ये तो पाँच सेंट है, और जो बड़ी रेन ड्रॉप्स थी उन्हें बोला वो दस सेंट है। ऐसा क्यों हुआ? इतनी क्या खुशी हो गई कि उसने you know पैसों को, बारिश की बूंदों को पैसा बना दिया। वो इसीलिए because उसको इतनी खुशी हो गई थी कि भैया मेरी फसल उगेगी, मेरे पास पैसा आएगा। अब वो पैसा कैसे आएगा? वो पैसा आएगा जब बारिश होगी और उससे वो फसल उगाएगा, फसल उगाएगा तो पैसा आएगा। अब इसीलिए just to show his happiness उसने क्या किया, उसने उन रेन ड्रॉप्स को पर्सोनिफाई कर दिया। किससे? उसने पर्सोनिफाई कर दिया उन्हें पैसों के अमाउंट से। उसने बोला कि ये कुछ सिक्के हैं, कंपेयर करने लगा उन्हें सिक्कों से। Lencho was very happy awaiting the rain drops. यहाँ पे waiting for the rain drops की जगह मैंने क्या कर दिया, अवेटिंग लिख दिया, waiting for the rain drops. Since the raindrops would be the final thing needed by the crops to harvest, later the only thing that would help him with a good harvest and ample amount of money. तो it says because वो raindrops ही ऐसी चीज़ थी जो उसको finally चाहिए थी अपने harvest के crops, crops के harvest को complete करने के लिए। लेकिन बाद में क्या होता है, the only thing, ये जो बारिश है, it will be the only thing that would help him have a good harvest, जो उसको एक अच्छा हार्वेस्ट रखने में हेल्प करेगा, प्लस उससे वो एम्पल अमाउंट ऑफ मनी, ये ample means, uh, good sum of money, ज़्यादा पैसा कमा पाएगा, an ample amount of money, क्योंकि वही उसकी उम्मीद है, आखिरी उम्मीद मेरी टूट कहीं जावी ना, तो इसका भी वही है कि वो टूट गई बेचारी, क्योंकि बारिश के फॉर्म में ना आकर वो हेल स्टॉर्म के फॉर्म में आ गई, तो टूट गई बेचारी की आखिरी उम्मीद भी। He therefore compared small drops to small pennies and larger drops to, uh, sorry, it is five pennies, very sorry, and larger drops to ten pennies. अब यहाँ पर हमने क्या किया, हम लोगों ने सिक्कों के लिए, सेंट्स के लिए पेनीज वर्ड का यूज कर लिया। So this is how we can you know improvise our answers. इस तरीके से हम लोग हमारे आंसर्स को इम्प्रोवाइज कर सकते हैं। जैसे हमने लिखा कि लेंको कंपेयर्ड स्मॉल ड्रॉप्स, मैं चाहती तो यहाँ से शुरू कर सकती थी, the rain drops would be the final, यहाँ से, The only thing that would help him have a good harvest and ample amount of money. He compared small drops to 5 pennies and larger drops to 10 pennies. मैं चाहती तो यहाँ से आंसर शुरू करती, लेकिन मैंने नहीं किया। मैंने क्या किया, मैंने समझदारी दिखाई और मैंने आंसर में एक इंट्रोडक्शन का पॉइंट दे दिया। वो इंट्रोडक्शन से मेरे आंसर में क्या फ़ायदा होगा, वो इंट्रोडक्शन से मेरे आंसर में ये फ़ायदा होगा कि एक तो ना हमें एक कन्फ्यूजन होती है कि मैम क्वेश्चन में ना इतना लिखने को तो होता ही नहीं, क्वेश्चन है इतना छोटा सा, आंसर बनता है इतना सा, दो तीन लाइन का, टीचर नंबर देती नहीं, बोलती है कि आपने कम लिखा है। तो आप लोग अपने आंसर्स को एनहांस करने के लिए इंट्रोडक्शन डालो ना, कंक्लूजन डालो ना, आपके कंक्लूजन और इंट्रोडक्शन डालने से ही आपके आंसर्स बड़े हो जाएंगे एंड उससे ऑब्वियसली आप लोगों को नंबर्स भी मिलेंगे। So these are various small tricks जिनको आप लोग यूज़ कर सकते हो अपने आंसर्स की क्वालिटी को और अपने आंसर्स के लेवल्स को बढ़ाने के लिए, ठीक है। I hope आप सब लोगों को ये वाला क्वेश्चन समझ में आ गया होगा कि लेंको ने छोटी रेन ड्रॉप्स को 5 सेंट और बड़ी वालों को 10 सेंट इसीलिए बोला था because वो ही उसका एक जरिया था पैसा कमाने का। तो उसने क्या किया, उसने उन्हीं को पर्सोनिफाई कर दिया और उसने ये बोला कि जो छोटी रेन ड्रॉप्स हैं वो 5 सेंट देंगी और जो बड़ी रेन ड्रॉप्स हैं वो 10 सेंट देंगी, because at the end of the day वो करेंगी तो हार्वेस्ट ही ना उसके क्रॉप को। तो वो भैया पैसे कितने भूखे हो गए थे कि वो पागल हो गए थे। It truly resembles silver coin. What resembles silver coin and why is it said so? अब यहाँ पे ना हमारी सिचुएशन में आ जाती है आयरनी। अब पहले समझ लीजिए कि आयरनी क्या होता है। आयरनी ना एक ऐसी सिचुएशन होती है जिसमें जो चीज़ होती नहीं है लेकिन हम कहते हैं कि वो है। जैसे मैं कहती हूँ इस साल तो ना गरीबों के घर में जलसा मन रहा होगा। अब गरीब इंसान जिसके पास खाने पीने का भी पैसा नहीं है वो जलसा कैसे मनाएगा? तो ये एक आयरनी है, जो चीज़ है नहीं मैं उसको भी बोल रही हूँ कि ये तो ऐसी है। Irony is a kind of a taunt या सटायर। सटायर जैसे मैंने बोला इस साल तो लेंको बहुत पैसा कमाएगा, इस साल तो लेंको बहुत खाएगा। तो लेंको कैसे खाएगा, उसके पास फील्ड में काम करने लायक तो कुछ है ही नहीं ना, खा तो वो सकता नहीं, कुछ हो तो सकता नहीं है यहाँ पर। तो यहाँ पर क्या हुआ, ऐसी सिचुएशन थी नहीं लेकिन हमने बोला वैसे दिखाने के लिए, एक टॉन्ट मारने के लिए या एक सरकाजम दिखाने के लिए जब हम अपने पॉइंट्स को इस तरीके से बोल सकते हैं तो वो आयरनी कहलाती है। It truly resembles silver coins. ये कौन सी सिचुएशन है बच्चा पार्टी? ये वो सिचुएशन थी हमारे चैप्टर में जब हेल स्टोन्स गिर रहे थे और हेल स्टोन्स के लिए बोला गया था कि ये वो ये तो ये सिल्वर कॉइन्स जैसे दिखते हैं, लेकिन क्या वो एक्चुअली सिल्वर कॉइन्स थे? नहीं, वो सिल्वर कॉइन्स नहीं थे, वो उसके, वो कहते हैं वो उसके मौत का परचम था वो। क्यों? क्योंकि उन जब जैसे वो गिरेंगी, जो हेल स्टोन्स गिरेंगे तो वो उसकी फील्ड को ख़राब करेंगे, वो उसके लिए सिल्वर कॉइन हो ही नहीं सकते। तो हमने जो चीज़ हो नहीं सकती उसको इस तरीके से बोला कि वो है। It truly resemble silver coins. वो सिल्वर कॉइन्स जैसे उसकी शेप और उसका साइज तो था, लेकिन रियलिटी में वो डिस्ट्रक्शन थी उसके लिए, ना कि उसके फायदे की चीज़। ठीक है, तो यहाँ पर इस क्वेश्चन में क्लियर क्लियर आयरनी दी गई है। इस क्वेश्चन को आप लोगों को जब पेपर में दिया जाएगा तो वो ये भी कह सकते हैं, एक और क्वेश्चन आप लोग इसके अंदर और में लिख सकते हैं, what was ironical about the silver coins falling from the sky. यहाँ पे ये सिल्वर कॉइन से हमें समझ जाना है कि आसमान से कोई सिल्वर कॉइन्स नहीं गिर रहे थे, वहाँ से हेल स्टोन्स गिर रहे थे। और हेल स्टोन्स ऐसे होते हैं, ओले के जो होते हैं पीछे, वो silver coins side you know shiny shiny से छोटे छोटे से गोल गोल से होते हैं, तो इसीलिए उन्हें कंपेयर किया गया है यहाँ पर सिल्वर कॉइन्स से। तो एक बार पॉइंट को समझ लेते हैं, आंसर को कहते हैं, soon all the as the raindrops turned into hail, all of Lencho's hopes collapsed. जब हमने देखा कि रेन ड्रॉप्स हेल में यानी ओलों में चेंज हो गई है, लेंको की जितनी भी उम्मीदें थी ना वो सब चकनाचूर हो गई, वो सब पानी में मिल गई, बेचारा परेशान हो गया, उसकी ज़िंदगी ख़राब हो गई। एंड वो भी वो, वो कौन सी मूवी थी, अम, क्वीन थी, हमें तो पूरा ज़िंदगी ख़राब हो गया है, वो बिल्कुल उसका वही हाल था कि भैया मेरा तो पूरा लाइफ ख़राब हो गया है। एंड ही बिकेम डिप्रेस्ड, और वो जैसे वो दुखी थी ये भी डिप्रेस हो गई कि भैया मेरी फील्ड तो ख़राब हो गई। The hailstones that fell from the sky resembled the coins. Resembled मतलब look alike या look like. कि जो आसमान से वो जो ओले गिर रहे थे, they resembled coins, वो coins जैसे दिख रहे थे due to its shine and shape, क्योंकि उसमें जो चमक थी सफ़ेद सफ़ेद से रंग की और जो उसकी शेप थी गोल गोल सी, उससे ऐसा लग रहा था कि मानो वो सच में coins हैं। This comment was quite ironic of what Lencho has faced. वो ये कमेंट जो है ये बहुत आयरॉनिक है उसकी सिचुएशन के ऊपर। आयरॉनिक क्यों है? बिकॉज वो उम्मीद कर रहा था रेन ड्रॉप्स, उसको उसने फाइव टेन से टेन सेंट से कंपेयर किया था। यहाँ पर क्या गिर रहा है, यहाँ पर उसके ऊपर जो गिर रहा है ना वो हेल स्टोन्स हैं जो उसकी फसल को ख़राब कर देंगे। तो वो सिल्वर कॉइन्स नहीं है, वो उसके लिए एक डिस्ट्रक्शन का रीज़न है। It is an object of destruction for him. तो वो इसीलिए उसकी सिचुएशन के लिए बहुत आयरॉनिक है। He expected the raindrops to be coined, coins, but ironically the hailstones sounded like it. उसने एक्सपेक्ट किया था कि जो रेनड्रॉप्स होंगी वो उसके लिए कॉइन्स का काम करेंगी, वो उसके लिए एक एसेट का काम करेंगी। एसेट एक ऐसी चीज़ होती है जिससे आप लोग पैसा कमा सकते हैं, an object by which you can earn money, an object through which you can earn money. तो उसको लगा था कि वो एसेट होंगे उसके लिए, वो बारिश एक एसेट होगी, लेकिन वो बारिश नहीं, वो उसके लिए एक लायबिलिटी बन के आई, एक ऐसी चीज़ बन के आई जिस जो उसके लिए परेशानी खड़ी करेगी।
But ironically the hailstone sounded like it. लेकिन इट यहाँ पे किसके लिए यूज हो रहा है? इट यहाँ पे यूज हो रहा है सिल्वर कॉइन्स के लिए। लेकिन जो हेल स्टोन्स हैं वो यहाँ पर एज सिल्वर कॉइन्स उसको लग रहे हैं कि वो जो हेल स्टोन्स हैं वो सिल्वर कॉइन्स जैसी अपीयरेंस के साथ थे, लेकिन वो एंड ऑफ द डे में लाएंगे क्या? वो लोग लेकर आएंगे डिस्ट्रक्शन भर भर के। ठीक है, आई होप यहाँ तक आप सब लोगों को ये पॉइंट क्लियर होगा और इधर तक आप लोगों को चुन्नू मुन्नू से भी कोई भी दिक्कत नहीं होगी। अगर होगी तो प्लीज़ कीप मेंशनिंग। एंड इसी के साथ हम लोग बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल के ऊपर और देखते हैं कि लेंको बाबा की कहानी कहाँ तक पहुंचती है। अब वो कहता है it is really getting bad now. आप लोग मुझे ये बताएंगे सब लोग कि क्वेश्चन सिक्स में ये स्टेटमेंट किसने बोली थी? It is really getting bad now, ये किसकी स्टेटमेंट है बच्चा पार्टी? ये लोग आप लोग मुझे बताएंगे हमारे कमेंट में कि ये किसकी स्टेटमेंट है। Who is really, it is really getting bad now, ये किस भैया ने बोला था स्टोरी में? वाई डिड, ओके लिखा ही हुआ है, आप लोगों को मिल जाएगा। Why did Lencho say this? Lencho ने ये लाइन क्यों बोली थी? How has the hailstone affected his crops? जो हेलस्टोन्स थे उन्होंने उसकी क्रॉप को कैसे इफेक्ट किया? ये क्वेश्चन एक और तरीके से दे सकते हैं, वो डायरेक्टली आपको एक और स्टेटमेंट दे देंगे और बोलेंगे कि इससे उस बेचारे की दुर्दशा या उसकी जो व्यथा थी, दिमागी व्यथा थी, शारीरिक कष्ट हो रहा था जो उसको, वो बताओ कि वो क्या था। अब plague of locust, plague of locust मैंने आप लोगों को बताया था, हिंदी में मेरी हैंडराइटिंग बहुत ख़राब है। टिड्डी दल, आप लोगों ने सुना होगा टिड्डी दल का नाम, लोकस्ट नाम का एक छोटा सा प्राणी होता है जो बहुत सारे नंबरों में आता है, और वो पीछे जब कोविड होता तो थालियाँ जो बजी थी बीच में, लोगों लोग वो म्यूज़िक, बहुत न्यूज़ आई थी, बहुत रील्स आई थी कि यू नो लोग ऐसे अपने फार्म्स में, अपने यू नो खेतों में म्यूज़िक सिस्टम लगा के बैठे हैं, बिकॉज ये लोकस्ट होती है ना, जहाँ आवाज़ होती है ना, ये वहाँ नहीं जाते। तो वो कहते हैं जो प्लेग ऑफ लोकस्ट होता वो भी ज़्यादा छोड़ देता than the and the hail has left nothing. वो कहते हैं अगर प्लेग ऑफ लोकस्ट आता तो वो शायद कुछ छोड़ देता, लेकिन ये जो हेल है इसने तो कुछ भी नहीं छोड़ा। लेंको का इस स्टेटमेंट से क्या कहने का अर्थ था? यहाँ पर हम लोग लेंको की कंडीशन के लिए ना आप लोग एक शब्द लिख सकते हैं, लेंको वॉज डिस्ट्रेस्ड। लेंको बहुत ही डिस्ट्रेस्ड था, बहुत ही ओहो, बहुत ही हेल्पलेस था, ठीक है, और काफ़ी मिजरेबल कंडीशन में था। या आप लोग वर्ड्स यूज़ कर सकते हैं, वो काफ़ी वल्नरेबल था अपनी सिचुएशन के अंदर, and he had nobody to help him. Miserable का मतलब होता है दुखी और वल्नरेबल का मतलब होता है जब आप बहुत जल्दी, लाइक आप किसी भी परेशानी से जब बहुत ज़्यादा प्रोन होते हो, मतलब फॉर एग्जाम्पल मैं कहती हूँ you are vulnerable from cold, इसका मतलब है कि आप कोल्ड से बहुत जल्दी इफेक्ट हो जाते हो। तो इस समय वो एक ऐसी सिचुएशन में था जहाँ पर वो हेल्पलेस है, जहाँ पर उसकी very where he is very vulnerable, जहाँ पर उसे कोई मदद करने के लिए नहीं है, वो किसी भी सिचुएशन से बहुत जल्दी इफेक्ट हो सकता था, ठीक है।
Lencho's field was damaged by hailstorm. हमें पता है कि लेंको की जो फील्ड थी वो हेल स्टॉर्म से डैमेज हो गई, इंट्रोडक्शन आ गई। When he looked around, he realized that there was nothing left and everything was ruined. उसने देखा अपने आसपास ही कुछ भी नहीं बचा और हर चीज़ रुइन हो गई है, यानी क्या हो गई है, सिंपल टर्म्स में डिस्ट्रॉयड हो गई है। After an hour of hail falling, एक घंटे बाद जब वो बर्फ गिरती रही गिरती रही गिरती रही from the sky, whole field was entirely covered with white snow. उसकी पूरी फील्ड कंप्लीटली पूरे तरीके से वाइट स्नो से कवर हो गई थी, as if it was salt, मानो जैसे नमक की चादर बिछ गई हो। Only leaf remained on the trees, थोड़ी बहुत पत्तियां रह गई थी पेड़ों के ऊपर और कुछ भी नहीं था वहां पर। Corn was completely wiped out. Wiped out का मतलब हम यहाँ पे सिंपली लिख सकते हैं डिस्ट्रॉयड। जो उसका कॉर्न, जो उसका एसेट था, जो उसकी इनकम का सोर्स था, वो तो खत्म हो गया। द फ्लावर्स वैनिश्ड, वैनिश्ड मतलब डिसअपियर्ड। जो लीव्स थी वो वैनिश हो गई फ्रॉम द प्लांट्स। और इस तरीके से ये इसके साथ होता है, तो हम लोग ये लाइन को लास्ट में डाल सकते हैं। Therefore as Lencho said, a plague of locust would have left more than this, the hail has left nothing was justified, because उसकी फील्ड में, बेचारे की फील्ड में कुछ भी नहीं बचा है। ठीक है, I hope सब लोगों को यहाँ तक एकदम क्लियर होगा और इस क्वेश्चन में भी कोई भी दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, आइए बढ़ते हैं, देखते हैं seventh question. Why did Lencho believe that God will help him? अब लेंको जो था ना वो अंधा अंधभक्त था। ठीक है, हमारे पास ना हिंदी में एक शब्द होता है अंधभक्त। वो अंधभक्त था, वो भगवान की इतनी भक्ति करता था, वो कहता था कि भगवान है तो सब कुछ है। लाइक हम लोगों ने ओ my God movie देखी होगी, सबने देखी होगी, जिसके अंदर वो उसकी भूकंप आता है एंड जो हमारा वो क्या नाम था, मुझे उसका नाम नहीं याद, भगवान लाल था या what ever his name was, उसकी जो पूरी शॉप होती है ना वो गिर जाती है। और उसके बाद वो कोर्ट में पिटिशन फाइल करता है कि क्योंकि earthquake is an act of God, भगवान का किया हुआ है, तो you know मेरा मेरा जो भरपाई है वो भी भगवान ही करेंगे। उसने ये चीज़ सिंपली बोली थी उसके अंदर जब उसने वो किया, जब उसने पूरा पिटिशन फाइल किया था। तो at the end of the day उसने भगवत गीता, बहुत सारे प्रूफ दिखाया और अपना पैसा रीएम्बर्स कर लिया। तो लेंको को भी हम कह सकते हैं कि लेंको का विश्वास भगवान में थोड़ा अजीब तरीके का था। वो अंध, वो कहता था कि भगवान ने किया है तो भगवान भरेगा ना, आप कहते हो भगवान एग्जिस्ट करता है, लेंको कहता है कि भगवान था, भगवान एग्जिस्ट करता है तो मेरी मदद कौन करेगा, मेरी मदद भी तो भगवान ही करेगा ना। तो he was very clear of the fact कि God is going to be there and God is going to help me. तो Lencho was a theist. What is a theist? A person who believes in God. Lencho भगवान में विश्वास करता था and an ardent believer in God, and उसको बहुत ज्यादा भगवान में विश्वास था। ग्रेट।
Even after his field was destroyed by the hailstorm, his wife suggested to him that God knows a person inside out. उनके फील्ड डिस्ट्रॉयड होने के बाद भी, डिस्ट्रॉय होने के बाद भी उसकी वाइफ ने बोला कि देखो भगवान इंसान को अंदर बाहर सबसे जानता है, भगवान की आंखों से किसी के मन के अंदर क्या है वो भी नहीं छुपता है। तो आपकी परेशानी का जो समाधान है ना वो भगवान दे सकते हैं, आपकी जो प्रॉब्लम है उसे गॉड सॉल्व कर सकते हैं। देयरफॉर तो उसने डिसाइड किया कि वो भगवान से हेल्प लेगा और उसने भगवान को एक लेटर लिखा demanding 100 pesos so that he can resow his field and survive for another year without a harvest. और उसने उस लेटर में क्लियर क्लियर लिखा कि आप हमें पैसे दे दीजिए क्योंकि मेरे पास पैसे नहीं है, मुझे अपनी फील्ड रीसो करनी है, जब तक वो उगेगा मेरे हाथ में पैसा नहीं होगा, तो जो मैं 100 पीसोस आपसे मांग रहा हूँ उन पैसों को यूज़ करके मैं अपनी फील्ड को रीसो कर सकता हूँ और उसको अपने फील्ड को रीसो करूंगा और जो पैसा बचेगा उससे मैं अपना आगे का एक साल का सस्टेनेंस चलाऊंगा, अपना लाइवलीहुड चलाऊंगा। तो ये बोलकर उसने भगवान को लेटर लिख के पैसे ले लिए, मांगे। Why did the postmaster and his employees laughed when they saw Lencho's letter? तो जो पोस्टमास्टर था और जो उसके पोस्ट ऑफिस एम्प्लॉयज थे वो उस पर क्यों हंसे और ये उनके कैरेक्टर के बारे में क्या दिखाता है? अच्छा, plus one more thing that you guys can do, यहाँ पर आपने थीस्ट लिख लिया, आप लोग इसके लिए एक वर्ड यूज कर सकते हैं, डिसइल्यूजन्ड। डिसइल्यूजन्ड क्या होता है? डिसइल्यूजन्ड लोग वो होते हैं जो ऐसे यू नो अपनी ख्याली जिंदगी में जीते हैं, जो चीज़ होती भी नहीं है उसमें विश्वास करते हैं। This man was a disillusioned, he was a disillusioned, he was disillusioned. Okay, so let's see the next question. Question says, why did postmaster and his employee laughed when they saw Lencho's letter? What does it show about the postmaster's character? वो दोनों उस पे क्या हंसे, हमें उनके बारे में क्या पता लगता है पोस्टमास्टर के बारे में। Soon after, Lencho dropped the letter in the mailbox and went home. One of the employees took the letter to the postmaster. जैसे ही लेंको लेटर को ड्रॉप करके गया तो एक एम्प्लॉय था इनके ऑफिस का जो पोस्टमास्टर के पास वो लेटर लेके जाता है, लाफिंग हार्टिली, हार्टिली का मतलब है लाउडली, वो हंस रहा था बड़ा खुश हो के, and told him that a mad fellow, कि एक पागल सा इंसान भगवान को लेटर लिख कर दे गया है। एट फर्स्ट सबसे पहले postmaster had a good laugh too, तो सबसे पहले पोस्टमास्टर भी हंसा कि वाह भैया ये कैसा पागल इंसान है। बट सून, लेकिन बहुत जल्दी उन्हें रियलाइज हो गया कि the man had immense faith. Immense का मीनिंग आप लोग लिख सकते हैं ग्रेट, कि उसको बहुत ज्यादा विश्वास है भगवान के अंदर, फेथ का एज मतलब विश्वास है। He wrote a letter asking for help, कि उसे भगवान में इतना विश्वास था कि उसने भगवान को लेटर लिख दिया कि भगवान आप ही हो मेरे यू नो सुखहर्ता दुखहर्ता, तो आप ही मेरी मदद करोगे, सुखदाता दुखहर्ता, sorry. This shows that the moment took toll for some time, कि इससे हमें यह पता लगता है कि जो मोमेंट थी उनकी जिसमें वो हंस पड़े एकदम से, थोड़ी देर के लिए उनका जो एक्चुअल यू नो ह्यूमंस का नेचर होता है ना, वियर्ड एंड यू नो सामने वाले का मजाक उड़ाने वाला, दो मिनट के लिए वो जो नेचर था उनका एकदम से हुआ। बट सून ही रियलाइजेस कि नहीं, कि नहीं ऐसा नहीं करना चाहिए, किसी पे हंसना नहीं चाहिए, किसी इंसान को भगवान पे इतना विश्वास है कि अगर वो भगवान के लिए एक लेटर लिख रहा है तो वो बहुत बड़ी बात है। तो उन्होंने क्या किया, but soon he realised his mistake and decide किया कि वो उस पुअर फेलो को, पुअर मैन को हेल्प करने के लिए रेडी हैं कि वो उसकी मदद करेंगे। इससे हमें क्या पता लगता है कि जो हमारे पोस्ट मास्टर थे वो कैसे थे। पोस्ट मास्टर जो थे वो कंसिडरेट थे, ठीक है, वो काइंड हार्टेड थे, ठीक है, वो एल्ट्रुइस्ट थे। एल्ट्रुइस्ट कौन होते हैं? एल्ट्रुइस्ट वो लोग होते हैं जो दुनिया में भलाई करते हैं, भलाई करने वाले। उन्होंने किसकी भ-, उन्होंने किसके लिए भलाई करी? उन्होंने यहाँ पर भलाई करी लेंको के लिए, उसको पैसा देकर, पैसा कलेक्ट करके। What did the postmaster do to help Lencho to come out of the problem? जो पोस्टमास्टर था उसने ऐसा क्या किया लेंको को हेल्प करने के लिए कि वो परेशानी से बाहर आ जाए? Lencho was a poor fellow जिसने भगवान से 100 पीसोस मांगे थे। When the postmaster received his letter, उन्होंने डिसाइड किया कि he was going to help him. अब कैसे हेल्प करेंगे? उन्होंने कलेक्टेड ही collected money from his employees. उन्होंने उनसे एम्प्लॉयज से पैसा मांगा कि आप लोग give them a part of their salaries, कि आप लोग अपनी सैलरी में से कुछ कुछ हिस्सा दीजिए, बिकॉज वो एक ज़रूरतमंद आदमी है, उसकी मदद हम सब लोगों को करनी चाहिए। और ही हिमसेल्फ, उसने खुद भी अपने पार्ट ऑफ सैलरी को डोनेट किया ताकि वो लेंको की मदद कर सके। At last he was able to collect 70 pesos, लेकिन सब कुछ करने के बाद वो सिर्फ 70 पीसोस इकट्ठा कर पाया जो उसने लेंको को भेज दिए in the name of God, जो उसने भगवान, ताकि उसका भगवान से विश्वास ना उठे, इतना कंसिडरेट था कि उसने लिख के भेजा प्रॉपर, यू नो, उनको नेम ऑफ गॉड, इस तरीके से गॉड का साइन करके, ऐसे गॉड का साइन करके उसने यू नो उसे लिख कर दे दिया कि ये लीजिए आपके लेटर और ये लीजिए आपका पैसा, ठीक है। तो इस तरीके से हमने यहाँ पे इनके लिए वर्ड्स लिखे लिए हैं कि पोस्ट मास्टर कंसिडरेट थे, काइंड हार्टेड थे, अल्ट्रुइस्ट थे। If I get more words I will mention it here, ठीक है। आई होप आप सब बच्चा पार्टी को यहाँ तक समझ में आ रहा होगा और किसी को भी कोई भी डाउट नहीं होगा। आ जाओ। Why did Lencho call the post office employees a bunch of crooks? तो उसने बंच ऑफ क्रूक्स क्यों बोला? उन्हें ऐसा क्यों बोला कि वो चोर हैं, चुरट्टे हैं, क्यों बोला? It was not justified on his part to call the post office employees a bunch of crook because they were the people who had actually given a part of their salary to help Lencho. Lencho's belief in God made him disillusioned. उसके पॉइंट के ऊपर जब उसने पोस्ट ऑफिस एम्प्लॉयज को बंच ऑफ क्रूक बोला तो वो इसीलिए जस्टिफाइड नहीं था बिकॉज उन्होंने अपनी पार्ट ऑफ सैलरी दी है उसको, जिसकी वजह से यू नो उसके पास सत्तर पैसे, सत्तर पीसोस आए हैं, लेकिन फिर भी वो कहता है that the God is this, this that the person is, uh, they are bunch of crooks and but on this point Lencho is a disillusioned person. अब यहाँ पर why did the Lencho call the post office, इसमें हम लोग एक पॉइंट और लिख सकते हैं, Lencho called the employees a bunch of crook because he asked for 100 pesos but received only 70. He believed that they had, that the employees have taken some amount, कि उन्होंने उसके अंदर से कुछ अमाउंट निकाल लिया है। और फिर हम बताते हैं कि वो उसके पार्ट पे जस्टिफाइड नहीं था कि उसने उनके एम्प्लॉयज़ को बंच ऑफ क्रूक बोला, बिकॉज एक्चुअली वही लोग थे जिन्होंने इसकी हेल्प करी। और यहाँ पे लेंको का जो विश्वास था भगवान में, उसने उसको डिसइल्यूजन बना दिया था, उसने उसको इतना अंधभक्त बना दिया था कि उसको ये भी रियलाइज नहीं हुआ कि असली भगवान पैसा आके कैसे देगा। चल मान ले दे भी दिया, तो अब वो क्या कह रहा है, अब वो ये कह रहा है कि भगवान ने मानो पैसा दे दिया, अब भगवान के लिए वो ये चीज़ कहता है कि आप उनके यहाँ पे मत भिजवाना क्योंकि वो इतने बड़े चोर हैं कि मेरे पैसों में से वो पैसे खा गए। और इतना बड़ा गधा वो कहता है कि आप पैसे ना मेरे घर की छत से बरसा देना और वहां से ऐसे ऐसे कैक करके पकड़ लूंगा। हाँ, अब वो कहते हैं how far would you agree कि once positivity can bring a spark of brightness even in the adverse, यानी बैड सिचुएशंस। कि आपको कैसे लगता है कि किसी भी इंसान की पॉजिटिविटी एक स्पार्क ऑफ ब्राइटनेस ला सकती है बुरी सिचुएशन में। वो कहते हैं इट इज एब्सोल्युटली ट्रू कि ऑप्टिमिज्म, ऑप्टिमिज्म का मीनिंग होता है पॉजिटिव थिंकिंग। जब इंसान अच्छा सोचता है तो ही अच्छा करता है। It is absolutely true that optimism can bring about a spark of brightness even in the adverse situation. ये चीज़ सच है और ये चीज़ हमें लाइफ में भी याद रखनी चाहिए। जो इंसान पॉजिटिविटी के साथ अपनी ज़िंदगी जीता है वो ज़िंदगी में हमेशा सक्सेसफुल होता है। It was Lencho's innocent optimism जिसने इवेंचुअली, मतलब ग्रेजुअली उसको लीड किया इन गेटिंग 70 पीसोस। उसका भगवान में विश्वास था, उसने लेटर लिखा, लेटर लोगों ने देखा, पैसे दिए, तो वो जो विश्वास ही था उसको जो 70 पीसोस दिलाने में भी सक्सेसफुल हो गया। In fact his positivity despite the hail storm, कि भैया उसकी, उसने भगवान को लेटर लिखा कि भैया भगवान ही आपकी होप है, मेरी होप है, वही मुझे पैसा ला कर देंगे। एंड फाइनली उसकी जो होप थी वो जीत गई, ट्रायम्फ्ड इट वन या इट वाज विक्टोरियस, विक्टोरियस। ठीक है, आई होप ये वाला क्वेश्चन भी आप सब लोगों को क्लियर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, why did Lencho's happiness change into deep concern? Lencho की जो खुशी थी वो कंसर्न में क्यों चेंज हो गई?
हमने देखा था ये, ये उसी क्वेश्चन का पिछले करे हुए क्वेश्चन का एक थोड़ा सा लंबा वाला वर्जन है। लेंको ने प्रिडिक्ट किया था कि बारिश आएगी। एट मील टाइम रात को it came in the form of big drops, बड़ी बड़ी बूंदों के फॉर्म में आई। नेचुरली रेन से he was gladdened. He could see better prospects of good crop, उसको दिख रहा था कि अच्छी फसल होगी कि अच्छा पैसा आ जाएगा। However his happiness was short lived, लेकिन उसकी खुशी ज़्यादा देर तक नहीं टिकी। सडनली एक स्ट्रॉन्ग विंड आती है on the rain turned into hail stones, देखते ही देखते वो बारिश हेल स्टोन्स में बदल जाती है। ये तो heavy ball of big hail stones for an hour completely destroyed everything. Leaves गई, ट्रीज गए, स्ट्रैंडिंग क्रॉप्स, स्ट्रैंडिंग का मतलब है लेफ्ट ओवर से बची हुई बची हैं, लेफ्ट ओवर क्रॉप्स रह गई। Naturally such a heavy loss put Lencho, Lencho in a deep concern. अब इतना ज़्यादा लॉस झेलने के बाद वो बहुत ही यू नो कंसर्न हो गया रिगार्डिंग कि यू नो ये मेरे साथ ज़िंदगी में क्या हो गया है, what has happened with me. ठीक है, आइए देखते हैं thirteenth question. Lencho had great faith in God, does he have the same kind of faith in man? यहाँ पे वो बंच ऑफ क्रूक्स वाले को एक्सप्लेन करेगा वो। Taking examples from the story, describe his attitude towards God and man. Lencho की क्रॉप टोटली डिस्ट्रॉयड थी, उसका भगवान में तो बड़ा फेथ था। He wrote a letter to God asking for 100 pesos. The postmaster and the employees collected 70 pesos and sent money to him. उसने भेज दिए। लेंको को लगा कि एम्प्लॉयज ने उसके 30 पीसोस चुरा ले हैं, लिए हैं, तो उसने एक दूसरा लेटर लिखा गॉड को बोलते हुए कि भैया आप मेरे को मेरे 30 पीसोस भेज दीजिए। The another letter to God asking, uh, he wrote another letter to God asking for 30 pesos more, but not through the post office. वो लेटर उसने अलग से लिखा। He called the employees a bunch of crooks. इससे मैं ये लिखता है कि लेंको का attitude towards God and man was different. उसका भगवान में तो पूरा विश्वास था, लेकिन जिसने उसकी मदद करी इंसान ने, उसमें उसका बिल्कुल भी विश्वास नहीं था। तो it also shows conflicting nature of human beings. इंसान का जो नेचर होता है, कॉन्फ्लिक्टिंग नेचर होता है, जब वो सोच नहीं पाता है कि उसे क्या करना है, ये उसके, उसको बहुत ज़्यादा क्लियरली हाईलाइट करता है। Let's see fourteenth question, what is ironical about the ending of the story. हमने आयरनी करके एक वर्ड किया था कि जो चीज़ है नहीं लेकिन वो वैसी लगती है। इनिशियली उसको पैसा कहाँ से मिला, उसको पैसा किसने दिया, हमारे दिया थे you know post office employees ने, लेकिन उसको लगा क्या कि वो पैसा उसको कहाँ से मिला है, उसको ये लगा कि वो पैसा भगवान ने दिया है, और एंड में जिसने उसकी मदद करी उसने उसी को यू नो जूते चप्पल मार के गालियाँ दे दी, ये बंच ऑफ क्रूक्स बोल दिया। तो इस स्टोरी में ये आयरॉनिकल है। इसके एंड में वो कहते हैं the end of the story is rather ironical. The postmaster was greatly impressed by Lencho's faith in God. He didn't want to shake his faith. वो उसका विद्वा-, विश्वास नहीं तोड़ना चाहता था, तो इसीलिए उसने 70 पीसेस इकट्ठे करे अपने एम्प्लॉयज से, इवन अपनी सैलरी भी कंट्रीब्यूट कर दी। हाउएवर उसका जो ग्रेट एक्ट ऑफ चैरिटी है ना, उसे रिकॉग्नाइज भी नहीं किया गया और ना ही उसे अप्रिशिएट किया गया। Who received the help. On the contrary, जबकि हुआ क्या, ऑन द कॉन्ट्ररी मतलब ऑपोजिटली, ऑपोजिट, On the opposite, on the, on D वाला, on the opposite side the helpers were ironically called a bunch of crook. At the end of the जिन्होंने उसकी मदद करी उन सबको उसने bunch of crooks बोल दिया। ठीक है, आई होप आप सब बच्चों को हमारे सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे और किसी को कोई भी डाउट नहीं होगा। इसी के साथ ये चैप्टर के हमारे द मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं ख़त्म, और आई होप, मैं उम्मीद करती हूँ आप सब लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आए होंगे और किसी को कोई भी डाउट यहाँ तक नहीं होगा। है तो आप लोगों के पास कमेंट बॉक्स है, आप भेजिए, हम लोग सॉल्व करेंगे आप लोगों के प्रॉब्लम्स को। ठीक है, इसी के साथ मिलते हैं हम लोग हमारे नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के लेक्चर में। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। और मेरी एक लाइन है, do whatever you want to do but always make your parents proud. इसी के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए bye bye everybody, keep studying.